हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपना यूट्यूब चैनल Competitive Guider में। Competitive Guider चैनल के माध्यम से चलिए आज हम लोग देखने वाले हैं प्रमुख रचनाकार, उपनाम और उपाधियां। जी हां, आज हम लोग देखने वाले हैं प्रमुख रचनाकार, उपनाम और उनकी उपाधियां, क्या क्या उनको उपाधियां मिली, जिनमें यहाँ पे आपको स्लाइड्स में दिखाया गया है क्या उनका मूल नाम रहा है, क्या उनका उपनाम मिला, क्या उनका उपाधि मिला। तो यहाँ से सिर्फ वीडियो को आप ध्यान से सुनेंगे, सिर्फ ध्यान से देखेंगे, रट्टा नहीं मारेंगे। जब दो तीन बार आप इसको अवश्य देख लें और लेकिन रट्टा नहीं मारने हैं। अगर आप लोग रट्टा मारते हो ना तो यहाँ पे आपके अंदर प्रेशर बन जाता है, जिसके कारण आप इसको समझ नहीं पाते हो। यहाँ से सिर्फ आप इसको ध्यान से देखो, एक बार दो, देखो, दो बार देखो, तीन बार देखो, अगर जितना बार हो सके आपको याद नहीं हो रहा है तो सिर्फ देखो और सुनो ध्यान से, लेकिन सिर्फ देखना, सिर्फ ध्यान से देखना, आपको यहाँ से याद हो जाएगा। तो चलिए आज के महत्वपूर्ण उपनाम, उपाधियां और रचनाकार को देखते हुए आगे बढ़ेंगे। आप लोग चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, ताकि फ्यूचर में कभी भी इसी तरह के वीडियो अपलोड किया जाए तो आप लोगों के पास पहुंच जाए। और हाँ, मैंने जो हिंदी साहित्य का सरल इतिहास और हिंदी भाषा एवं साहित्य का वस्तुनिष्ठ इतिहास जो पुस्तक मैंने खत्म किया है, उसका यहाँ पे टेस्ट सीरीज लाने वाले हैं। तो आप लोग कमेंट सेक्शन में कमेंट अवश्य करें कि क्या वह सीरीज जल्द अपलोड किया जाए या आप लोगों का क्या इसमें राय है, ठीक है ना। तो आप लोग कमेंट सेक्शन में कमेंट अवश्य करना। अगर वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक करना, और अगर बुरा लगता है, खराब लगता है तो डिसलाइक करके ही जाना, बिल्कुल डिसलाइक करके ही जाना अगर खराब वीडियो लगता है तो या समझ में नहीं आता है तो। चलिए आज के वीडियो को देखते हैं, आगे बढ़ते हैं। आज जो हम लोग यहाँ से देखेंगे अगले वीडियो में, यहाँ से हम लोग देखेंगे उपाधियां, ठीक है ना। यहाँ से हम लोग क्या देखेंगे, उपाधियां। तो आइए देखते हैं। यहाँ से आपको बताया गया उपाधियां में, यहाँ से देख सकते हैं, थोड़ा सा मार्कर चेंज कर लेते हैं, ठीक है ना। चलिए यहाँ से हम लोग देखेंगे, ठीक है ना। चलो देखो, यहाँ से आपको यहाँ पे दिखाया गया है उपाधियां में प्रमुख रचनाकार, उपनाम और उपाधियां। यहाँ पे इनका सबसे पहले मूल नाम दिया गया, क्या इनको उपनाम दिया गया और क्या इनका उपाधियां। यहाँ उपा उपाधियां ऐसे करके लिखा है तो ध्यान रखेंगे यहाँ ऐसे भी होगा और ऐसे भी। तो आप देख सकते हो इनका जो मूल नाम है विद्यापति, ये विद्यापति का मूल नाम है। और इनका जो उपनाम दिया गया ये कवि शेखर दिया गया, दशावधान दिया गया, देख सकते हैं आप लोग, कवि कंठहार दिया गया, पंचानन दिया गया, अभि अभिनव, देखिए यहाँ से अभिनव जयदेव दिया गया और मैथिल कोकिल। आप ये वाले मैथिल कोकिल को आप हमेशा याद रखोगे, मैथिल कोकिल बहुत बार पूछा जा चुका है, और साथ में कवि कंठहार। ये दो पॉइंट्स आपको बहुत ज़्यादा यहाँ यहाँ से याद रखने हैं। अगला जो अगला हम लोग देखेंगे ये अब्दुल हसन की बात करें, इनका मूल नाम है और इनका जो उपनाम दिया गया या उपाधियां दिया गया ये अमीर खुसरो की दिया गया। स्वयंभू की बात करें तो स्वयंभू को यहाँ पे दिया गया अपभ्रंश का वाल्मीकि तथा व्यास। ध्यान रखेंगे, यह क्वेश्चन में पूछ लिया जाता है कि अपभ्रंश का वाल्मीकि या व्यास किन्हें कहा जाता है, तो आप ध्यान रखेंगे ये स्वयंभू जी को कहा जाता है।
पुष्यदंत की बात करें तो पुष्यदंत हिंदी का भवभूति कहे जाते हैं। आप लोग देख सकते हो यहाँ से हिंदी का भवभूति कहे जाते हैं, भाषा की जड़ कहे जाते हैं, अभिमान अभिमान मेरु कहे जाते हैं, काव्य रत्नाकर और कवि कुल तिलक। देखिए इनमें दो ये वाले पॉइंट्स, कवि कुल तिलक ये पूछा जा चुका है, आप इसको ध्यान रखेंगे। कवि कुल तिलक पुष्यदंत जी को कहा जाता है। चलिए अगले पॉइंट्स पे बढ़ते हैं। अगला जो हम लोग पॉइंट्स देखेंगे, अगला पॉइंट्स इन्हीं लोगों से रिलेटेड है। तो आइए देखते हैं धनपाल जी के बारे में। तो यहाँ धनपाल जी को क्या कहा जाता है? सरस्वती कहा जाता है। देख सकते हैं आप लोग क्या कहा जाता है, यहाँ से सरस्वती कहा जाता है। और उसके बाद हेमचंद्र जी की बात करें, देख सकते हो आप लोग यहाँ से हेमचंद्र की, तो हेमचंद्र जी की जो यहाँ कहा जाता है वह प्राकृत की पाणिनि या कलिकाल की सर्वज्ञ। आप लोग नोट कर लेंगे या अच्छे से इसको देखेंगे, सिर्फ आप इसको रटना नहीं है, आपको रटने बिल्कुल नहीं है, ध्यान रखेंगे। नंददास की बात करें तो इन्हें गढ़िया गढ़िया और जड़िया कवि कहा जाता है, गढ़िया और जड़िया कवि कहा जाता है। हरिश्चंद्र की बात करें तो इनको भारतेंदु या रत्सा कहा जाता है। बद्री नारायण चौधरी की बात करें तो इन्हें प्रेमघन और अब्र, जिनमें प्रेमघन बहुत इंपॉर्टेंट है, प्रेमघन बहुत इंपॉर्टेंट है। जगन्नाथ दास की बात करें तो इनको रत्नाकर कहा जाता है। महावीर प्रसाद द्विवेदी को तो इन्हों इनको सुकवि किंकर एवं भुजंग भूषण भट्टाचार्य, और आपको यहाँ से सुकवि किंकर आपको याद रखने हैं, सुकवि किंकर आपको याद रखने हैं, तो ध्यान रखेंगे ये पॉइंट्स को, सुकवि किंकर को। तो चलिए अगले पॉइंट्स की ओर बढ़ते हैं। अगला जो पॉइंट्स देखेंगे वह हरिहर प्रसाद द्विवेदी की है। हरिहर प्रसाद द्विवेदी जिन्हें वियोगी हरि भी कहा जाता है, गद्य काव्य का लेखक भी कहा जाता है। अयोध्या सिंह उपाध्याय की बात करें तो इनको हरिओ इंपॉर्टेंट है, आप इसको याद रखेंगे। मैथिली शरण गुप्त इन्हें रसिकेंद्र, राष्ट्र कवि और दद्दा याद रखेंगे। दद्दा को आप ध्यान रखेंगे, मैथिली शरण गुप्त को दद्दा और राष्ट्र कवि, ऐसे तो राष्ट्र कवि औरों को कहा गया, ध्यान रखेंगे, आगे आपको मिलेंगे तो यहाँ से, लेकिन दद्दा को याद रखेंगे। राज देवी प्रसाद की बात करें तो इन्हें पूर्ण कहा गया है। गया प्रसाद शुक्ल की बात करें तो इन्हें स्नेही कहा गया है और त्रिशूल, जैसा कि हमने पिछले भी वीडियो में आप लोगों को बता रखा है, तो आप लोगों ने अगर वीडियो नहीं देखे हैं तो चैनल के प्लेलिस्ट पे जाए और वहां से हिंदी साहित्य का सरल इतिहास और हिंदी भाषा एवं साहित्य का वस्तुनिष्ठ इतिहास दोनों का प्लेलिस्ट बना हुआ है, वहां से आप देख सकते हो। गिरधर शर्मा की बात करें तो इन्होंने रत्न कहा जाता है। सत्यनारायण की बात करें तो इन्हें कवि रत्न, ब्रज कोकिल और श्रीश कहा जाता है, जिनमें आप ब्रज कोकिल को ध्यान रखना है आपको। बाल मुकुंद की बात करें तो इन्हें शिव शंभु कहा जाता है, इंपॉर्टेंट है। चंद्रधर शर्मा की बात करें तो इन्हें गुलेरी कहा जाता है। जगन्नाथ प्रसाद की बात करें तो इन्हें भानु कहा जाता है। माखनलाल चतुर्वेदी इन्हें एक भारतीय आत्मा कहा जाता है, आप इनको याद रखेंगे माखनलाल चतुर्वेदी जी को, जिन्हें एक भारतीय आत्मा कहा जाता है। जय जयशंकर प्रसाद की बात करें तो इन्हें कालंधर कहा जाता है। सूर्यकांत त्रिपाठी की बात करें तो इन्हें निराला कहा जाता है। महाप्राण श्रीमान गजराज सिंह वर्मा कहा जाता है और साहित्य साहित्य शार्दुल भी इन्हीं को कहा जाता है।
बालकृष्ण शर्मा की बात करें तो बाल बालकृष्ण जो शर्मा है इनको कहा जाता है नवीन कहा जाता है, देख सकते हैं आप लोग। धनपत राय तो इन्हें नवाब राय, प्रेमचंद और उपन्यास का सम्राट, जिनमें आप उपन्यास का सम्राट को ध्यान रखेंगे, उपन्यास के जो सम्राट हैं उनको आप ध्यान रखेंगे। तो चलिए अगले पॉइंट्स की ओर बढ़ते हैं। अगला पॉइंट्स जो यहाँ से आपको देखने को मिलेंगे ये महादेवी वर्मा से रिलेटेड है। तो आइए महादेवी वर्मा को जो कहा जाता है आधुनिक युग का मीरा, आप इसको याद ही करेंगे, आधुनिक युग की मीरा किन्हें कहा जाता है, महादेवी वर्मा को। कृष्णदेव प्रसाद की बात करें तो इन्हों गौड़ की बात करें तो इन्हों बेदड़ बेधड़ बनारसी कहा जाता है। राजेंद्र बाला घोष की बात करें तो इन्हें बंग महिला कहा जाता है। मल्लिका देवी जिनके साध्वी सती प्राण अबला कहा जाता है। शिव प्रसाद सिंह को सितारे हिंद कहा जाता है कहा गया है। बद्रीनाथ भट्ट की बात करें तो इन्हें सुदर्शन की उपाधि दी गई है। पांडे बेचन शर्मा इन्हें उग्र की और अष्टावक्र, जिनमें अष्टावक्र आपको याद रखने हैं, अष्टावक्र इनकी है, इंपॉर्टेंट है जो इन्हें उपाधियां मिली है। जीपी श्रीवास्तव की बात करें तो इन्हें गंगा प्रसाद श्रीवास्तव कहा गया है। श्री हरि कृष्ण की बात करें तो इन्हें प्रेमी कहा गया। जगदम्बा प्रसाद मिश्र इन्हें हितैषी कहा गया है, ध्यान रखेंगे। कांतानाथ पांडेय की बात करें तो इन्हें चोंच कहा गया है। शिवरत्न शुक्ल की बात करें तो इन्हें बलई कहा गया है। रामेश्वर शुक्ल इन्हें अंचल कहा गया है। हृदय नारायण की बात करें तो इन्हें हृदयेश कहा गया है, देख सकते हैं आप लोग, हृदयेश कहा गया है, ये हरे नारायण हृदय नारायण को कहा गया है। अगला जो हम लोग देखेंगे वे जनार्दन प्रसाद झा को इन्हें द्विज, ये याद रखेंगे, द्विज कई बार पूछा जा चुका है, द्विज किन्हें कहा जाता है तो जनार्दन प्रसाद झा जी को कहा जाता है। मोहनलाल महतो की बात करें तो इन्हें वियोगी कहा जाता है। केदारनाथ पर केदारनाथ मिश्र की बात करें तो इन्हें प्रभात कहा जाता है। रामाशंकर शुक्ल की बात करें तो इन्हें रसाल कहा जाता है। उपेंद्र नाथ की बात करें तो इन्हें असक की उपाधि दी गई है। शिवपूजन शाह इन्हें शिव की उपाधि दी गई है, भाषा का जादूगर और हिंदी भूषण। आप भाषा का जादूगर को इंपॉर्टेंट मानकर इसको नोट करेंगे। लक्ष्मी नारायण की बात करें तो इन्हें सुधांशु कहा गया है, ध्यान रखेंगे। राम रामकृष्ण शुक्ल की बात करें तो इन्हें सिल्ली मुख की उपाधि दी गई है। राम रमानाथ की बात करें तो इन्हें सुमन की उपाधि, भुवनेश्वर प्रसाद मिश्र इन्हें माधव की उपाधि, गिरजानंद गिरजा दत्त की बात करें तो इन्हें गिरीश की उपाधि, शिवमंगल सिंह इन्हें सुमन कहा गया, विभ्राट विभ्राट वासना के कवि भी इन्हें कहा गया है। मुंशी सदा सुखलाल की बात करें तो इन्हें नियाज कहा गया, इंपॉर्टेंट है, आप ये भी याद रखेंगे। और इनसे रिलेटेड हमने वीडियो पिछले पिछले वीडियो में बनाकर आप लोगों को पढ़ाया भी है, तो आप लोग चैनल के प्लेलिस्ट पे जाओ और वहां से वीडियो को अवश्य देखो। उसी तरह उसी प्रकार अगर हम लोग बात करें लाला भगवान दीन की बात करें तो इन्हें दीन की उपाधि दी गई है। रामधारी सिंह दिनकर इन्हें दिनकर की उपाधि दी गई है। रामधारी सिंह को दिनकर की उपाधि, अधैर्य के कवि और समय सूर्य के कवि, ये सभी रामधारी सिंह दिनकर जी को कहा गया है। सुमिंद्रानंद पंत की बात करें तो इन्हें अप्सरा लोक का कवि, स्वर सिद्ध और गोसाई दत्त, देख सकते हैं आप लोग, गोसाई दत्त पंत की उपाधि इन्हें दी गई। फणीश्वर नाथ की बात करें तो इन्हें रेणु की उपाधि दी गई है और धरती का धन।
उसके बाद हजारी प्रसाद द्विवेदी की बात करें तो इन्हें बीसवीं सदी का बाणभट्ट कहा गया है, बैजनाथ द्विवेदी कहा गया है और व्योमकेश भी कहा गया है। भगवती चरण वर्मा इन्हें स्वरित स्वरति के कवि कहा गया है। हरिवंश राय की बात करें तो इन्हें बच्चन की उपाधि और जनता के बीच के कवि कहा गया है। इंपॉर्टेंट है जनता के बीच के कवि हरिवंश राय जी को। बैजनाथ मिश्र की बात करें तो बैजनाथ मिश्र को यात्री कहा गया, नागार्जुन कहा गया, बाबा कहा गया, ठक्कर मिश्र कहा गया, देख सकते हैं आप लोग, राजनीतिक कवि भी कहा गया है। बाबू गोपालचंद की बात करें तो इन्हें गिरधर दास कहा गया है। विशंभरनाथ शर्मा की बात करें तो इन्हें कौशिक और विद्यानंद दुबे कहा गया है। अभिनव अभिमन्यु अनंत की बात करें तो इन्हें शबनम की उपाधि दी गई। वासुदेव सिंह की बात करें तो इन्हें त्रिलोचन की उदंती पुरुष, अवस अवध की अवध का किसान कवि, ये इन्हीं को उपाधि दिया गया अभिमन्यु अनंत को। वासुदेव जी को यहाँ पे हमने देखा। और उसके बाद गजानन माधव की बात करें तो गजानन माधव की बात इनको मुक्तिबोध की उपाधि दी गई। भयानक खबरों का कवि इन्हें कहा गया है। इंपॉर्टेंट है, भयानक खबरों का कवि किन्हें कहा जाता है तो गजानन माधव जी को कहा जाता है। आप इसको नोट रखेंगे। शमशेर बहादुर सिंह इन्हें कवियों के कवि कहा गया, मुट्स के कवि कहा गया और बात के कवि और कुलदीप सिंह, ये इनकी उपाधियां दी गई है। भवानी प्रसाद मिश्र की बात करें तो इन्हें बालमोहन, सहजता के कवि, कविता का गांधी, ये सभी इनके उपाधियां दी गई है। त्र्यंबक त्र्यंबक श्री राघवाचार्य की बात करें तो इन्हें रांगिया राघव की उपाधि दी गई। कैलाश सक्सेना इन्हें कमलेश्वर की उपाधि दी गई। रामविलास शर्मा इन्हें अज्ञा बैताल निरंजन की उपाधि दी गई। विद्या निवास मिश्र की बात करें तो इन्हें भरमानंद और परमजीवी परम परमाजीवी परंपरा जीवी जीवी ध्यान रखेंगे, परंपरा जीवी, इन सभी इनको उपाधियां दी गई। सचिदानंद हीरानंद बादशाह की बात करें तो इन्हें अज्ञेय की उपाधियां दी गई। कुट्टी चाटन और कुट्टी चाटन और कठिन काव्य के प्रेत भी कहा गया। आप इनको याद रखेंगे, कठिन काव्य का प्रेत किन्हें कहा गया है तो ये अज्ञेय जी को कहा गया है। नारायण की बात करें तो इन्हें बेताब का बेताब की उपाधि दी गई। चंडी प्रसाद इन्हें हृदयस की उपाधि दी गई। शिव प्रसाद मिश्र इन्हें रुद्र और काशिकिया की उपाधि दी गई। गुलकेर खां इसे सानी की उपाधि दी गई। सेवाराम यात्री इन्हें सेरा उपाधि दी गई, सेरा यात्री की उपाधि दी गई। प्रभुलाल गर्ग की बात करें तो इन्हें काका हथरसी की उपाधि दी गई। मनोहर श्याम जोशी इनको जो उपाधि दी गई यह काल के वैज्ञानिक, देख सकते हैं आप लोग, इन्हें काल के वैज्ञानिक की उपाधि इन्हें दी गई। अगला जो हम लोग कुछ और देखने वाले हैं जिनमें राथू नाथूराम की बात करें, आप देख सकते हो यहाँ से, जिनमें नाथूराम शर्मा की बात करें तो इन्हें शंकर की उपाधि, कविता कामनीकांत की उपाधि और भारतेंदु प्रज्ञेंद्रु इन्हीं की है और साहित्य सुधाकर, ये सभी नाथूराम शर्मा की है। उसके बाद हम लोग जो बात करेंगे ये लोचन प्रसाद पांडे, इनकी जो है वह काव्य विनोद, साहित्य वाचस्पति, ये इनके उप, उपाधि दी गई। उप, इनका जो पूरा नाम यहाँ से देख सकते हैं। महेंद्र कुमारी की बात करें तो इन्हें मन्नू भंडारी की उपाधि दी गई है। दत्तात्रेय बालकृष्ण काले कालेकर की बात करें तो इन्हें काका कालेलकर की उपाधि दी गई है। आनंदी लाल की बात करें तो इन्हें जैनेन्द्र उत्तर भारत का शरद चंद्र भी कहा गया इन्हें। श्री राम वर्मा इन्हें अमरकांत कहा गया। कुमार विमल इन्हें धूमधार्मिक कविताओं का कवि कहा गया है। रामचंद्र शुक्ल की बात करें तो इनको कहा गया मुनि मार्ग का हिमायती, हिंदी साहित्य के सेंटा क्लॉज। याद रखेंगे हिंदी क्लॉज हिंदी साहित्य के सेंटा क्लॉज किन्हें कहा जाता है, तो आप यहाँ से देख सकते हैं हिंदी क्लॉज का जो सेंटा क्लॉज कहा जाता है ये कहा जाता है रामचंद्र शुक्ल को। तो आज के लिए बस इतना ही, फिर अगले दिन अगले वीडियो में मिलते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching, take care, bye bye. फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। आप लोग चैनल पे बने रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thanks for watching, take care, bye bye.